वील्कम फ्रेंड्स.. लास्ट टूटोरियल में हम सीख रहे थे कि हम कैसे बीक Igor की हेल्प से प्लस एट कर सकते हैं लास्ट टूटोरियल में हमने जो कैल्कूलेशिन की थी वो थी 7 प्लस 8 अब हम यहाँ पे कैल्कूलेट करेंगे 8 प्लस 8 8 plus 8 करने के लिए हम सबसे पहले unit road पे set करेंगे value 8 यहाँ पे हम value set कर चुके हैं 8 अब हम 8 में 8 को plus करना चाते हैं तो हम क्या करेंगे 10s को plus करेंगे और 2 को minus करेंगे जो कि हमारा big front formula है plus 8 का plus 10 minus 2 plus 10 करने के लिए 10s road पे जाएंगे यहाँ से first beat को उपर की तरफ move करेंगे यहाँ पे हो गया 10 plus अब हम 2 minus करना चाते हैं तो हम unit road पे again वापस आएंगे यहाँ पे हमारे पास जो 3 beats हैं यहाँ से हम last 2 beats को move down करेंगे यह हो गया minus 2 और यहाँ पे हमारे पास results देख सकते हैं 16 जब भी हम 10 को उपर की तरफ move करेंगे तो हम left hand की index finger का use करेंगे और जब हम 2 को move down करेंगे 2 beats को तो हम right hand की index finger का use करेंगे इस बात का हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे अब हम देख सकते हैं जो हमारे पास result आ चुका है 8 plus 8 is equal to 16 अब हम reset करते हैं beats को अब हम suppose करना जाते हैं 9 plus 8 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे unit road पे हम 9 value set करेंगे 5 और 4 beats को एक साथ pinch करेंगे value set हो चुकी है 9 अब हम 9 में 8 को plus करना जाते हैं तो हम यहाँ पे again big front formula यूज करेंगे जो हमारे पास है plus 10 minus 2 plus 10 करने के लिए 10s road पे जाएंगे minus 2 करने के लिए यह 4 beats में से जो last 2 beats से इनको minus कर देंगे निचे की तरफ move करेंगे यह हो गया minus 2 अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारी calculate होके value आई है वो है 17 क्योंकि 9 plus 8 is equal to 17 यहाँ पे इसको calculate भी कर सकते हैं जो 10s वाली road है उसमें set है 1 10s मतलब यहाँ पे set है 7 तो 10 plus 7 is equal to 17 यहाँ पे हम एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जब भी हम beat को move up करेंगे यह move down करेंगे तो हम वहाँ पे index finger का use करेंगे जो कि हमारी left और right hand की दोनों index finger को हमें use करेंगे यहाँ पे हम जो plus 8 का formula यूज़ करेंगे जब भी हम कोई भी calculation करनी है हमें तो हम plus 8 अगर हमें plus 8 की calculation करनी है तो हम वहाँ पे formula यूज़ करेंगे plus 10 minus 2 Thank you